हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कौन सी सुई किस कपड़े पे चलती है। मैं आपको सारी सुइयों के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। जो न्यू बिगनर्स होते हैं, जो अभी सिलाई सीख रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि किस कपड़े पे कौन सी सुई चलानी चाहिए और फिर वो परेशान होते रहते हैं और ये सोचते हैं कि मशीन हमारी ख़राब हो चुकी है। तो दोस्तों, मशीन ख़राब नहीं होती है, हमारे सुई को बदलने से भी बहुत फ़र्क पड़ता है। उस कपड़े पे मशीन चलने लग जाती है और फिर हमें लगता है कि मशीन तो ख़राब थी ही नहीं और हमने रिपेयरिंग वाले को वैसे ही पैसे दे दिए। तो मैं आपको बताऊंगा कौन सी सुई किस कपड़े पे चलती है और कितनी तरह की सुइयाँ होती है। Hello friends, welcome to my channel RS designer boutique. दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर दीजिएगा। ऐसी तरह तरह की वीडियो आपको यहाँ मिलती रहती है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले होती है नौ नंबर की सुई, जो कि बिल्कुल बारीक सुई होती है। उसके बाद होती है ग्यारह नंबर की सुई, जो कि उससे हल्की बड़ी होती है। और फिर चौदह नंबर की सुई, फिर सोलह नंबर की सुई, अट्ठारह नंबर की सुई और इक्कीस नंबर की सुई। छः प्रकार की सुई होती है। सुइयाँ तो और भी होती है, आपको इक्कीस नंबर की सुई तक के मैं पूरी जानकारी दूंगा जो कि सिलाई में काम आती है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इक्कीस नंबर की सुई से। इक्कीस नंबर की सुई हमें किस काम आती है और किस चीज़ में काम आती है। तो दोस्तों, इक्कीस नंबर की जो सुई है वो जीन्स, जो जीन्स का कपड़ा होता है हमारा, मोटा कपड़ा होता है, ये इसके अंदर काम आती है। तो जी इक्कीस नंबर की सुई जीन्स में इसलिए काम आती है, अगर हम इक्कीस नंबर की सुई नहीं लगाएंगे तो धागा बहुत जल्दी बहुत बार काटेगी, काटेगी भी और इक्कीस नंबर की सुई से और तोड़ भी सकती है। जैसे जो हमारी, अगर हमने मान लीजिए सोलह नंबर की लगा दी इक्कीस नंबर में और जीन्स में, तो वो कई बार टूट जाती है। तो इसलिए जीन्स को कभी भी आप सिलाई करते समय इक्कीस नंबर की सुई का प्रयोग करें। उसके बाद आती है हमारी अट्ठारह नंबर की सुई। अट्ठारह नंबर की सुई हमारी किस काम आती है? जो मोटे मोटे चद्दर वगैरह होते हैं, जो चद्दर हार्ड चद्दर होते हैं, मोटे चद्दर होते हैं, जीन्स से नीचे वाले कपड़े जो होते हैं, उसमें हम लगाते हैं अट्ठारह नंबर की सुई। अट्ठारह नंबर की सुई दोस्तों किस काम आती है? अट्ठारह नंबर की सुई जो आती है हमारे काम, वो आती है जेंट्स कपड़े जेंट्स कपड़े सिलाई करने के लिए, जैसे कि पैंट हो गई, कमीज हो गई, चद्दर हो गए, ये अट्ठारह नंबर की सुई से हम लोग सिलाई करते हैं। और दोस्तों ये है सोलह नंबर की सुई। सोलह नंबर की सुई नॉर्मली जो होती है वो हमारी मशीन के अम्ब्रेला मशीन के लिए, हाथ मशीन के लिए होती है, जिसे हम सूट और सलवार का जो कपड़ा होता है, जैसे कि ये देखिए नॉर्मल कपड़ा है, इसको हम सिलाई करते हैं। ये सोलह नंबर की सुई से बिल्कुल आराम से काम में आ जाता है। और चौदह नंबर की सुई जो दोस्तों होती है, चौदह नंबर की सुई होती है, ये होजरी के कपड़े को, होजरी का जो कपड़ा होता है, जो कपड़ा देखिए ये सही कपड़ा है ये, ये कपड़ा देखिए स्ट्रेचेबल है, इसको इतना खींचोगे ऐसे खींचेगा। अगर इस पर हम नॉर्मल दूसरे कपड़े से सिलाई करेंगे तो नहीं होगा, और चौदह नंबर से सिलाई करेंगे, जैसे कि हम अगर हम इसमें सोलह नंबर लगा देंगे तो इसको फटने का भी डर होता है, पर इसमें हम सोलह चौदह नंबर लगा देंगे तो चौदह नंबर की कपड़े से भी हो, चौदह नंबर की सिलाई सुई से ये चौदह नंबर की सुई से ये कपड़े का सिलाई हो जाएगा। अगर ये चौदह नंबर की सिलाई से भी नहीं होता है तो इस कपड़े के नीचे क्या करना है आपको, मशीन में लगाते समय अखबार के पतले पतले पीस काटने, नीचे की साइड इसको कपड़े कागज़ लगाना है, उसके बाद सिलाई करके देखना, बहुत ही आराम से सिलाई होती है और बिल्कुल कटेगा भी नहीं कपड़ा, और बिल्कुल फर्स्ट क्लास सिलाई आ जाती है। ठीक है दोस्तों। और ग्यारह नंबर की जो सिलाई, ग्यारह नंबर का जो ग्यारह नंबर की जो सुई होती है, ग्यारह नंबर की सुई हमारी उस कपड़े के लिए होती है जो कपड़ा बिल्कुल सिल्की टाइप में होता है। देखिए ये देखिए ये कपड़ा बिल्कुल सिल्की टाइप में है, चमक वाला जो होता है शायद। इसमें अगर हम और दूसरी सुई जैसे सोलह नंबर की अगर सुई लगाएंगे तो ये टाप मारती है, बीच बीच में टाके बहुत मोटे मोटे छोड़ेगी, टाके इतने मोटे मोटे छोड़ेगी आप सोचोगे सिलाई क्यों नहीं आ रही, मेरी मशीन ख़राब है। आप चेक करोगे उसको बार बार कि सिलाई क्यों नहीं आ रही, सिलाई क्यों नहीं आ रही। आप हर बार देखो, सुई बदल के देखोगे, धागा भी सही करके देखोगे, फिर भी सिलाई नहीं आएगी। वो इसलिए सिलाई नहीं आती क्योंकि हम वो ये कपड़ा लेते हैं साइन का, साइन वाला मतलब कपड़ा ले लेते हैं, कपड़ा ले लेते हैं हम साटन का, और सोलह नंबर से हम सिलाई कर रहे होते हैं, पर वो सोलह नंबर से सिलाई हमारी होती नहीं, वो होएगी ही नहीं, कितना भी आप कर लो नहीं होएगी। तो इसके लिए हमें ग्यारह नंबर की सुई लेनी है। अब रही बात नौ नंबर की सुई, नौ नंबर की सुई बिल्कुल बारीक होती है, ये हमें पतले कपड़े के लिए यूज़ होती है। जैसे ये हो गया हमारा नेट। अगर नेट को हम सोलह नंबर से सिलाई करेंगे तो इसके जो चांस है, ये फटने का चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर हम इसको नौ नंबर से सिलाई करेंगे तो बिल्कुल मस्त सिलाई आती है, करके देखिए आपको पूरा पता लगेगा। नौ नंबर की सिलाई नेट के कपड़े में, साटन के कपड़े में ग्यारह नंबर सिलाई, होजरी कपड़े के लिए चौदह नंबर सिलाई, और नॉर्मल सूट के लिए सोलह नंबर सिलाई, पैंट शर्ट के लिए अट्ठारह नंबर, तो नॉर्मल सूट के लिए सोलह नंबर की सुई और पैंट शर्ट के लिए अट्ठारह और जीन्स के लिए इक्कीस। दोस्तों ये आपको सारी जितनी भी सुइयाँ थी मैंने इन सब के बारे में जानकारी दे दी। वीडियो कैसी लगी दोस्तों? वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा। ऐसी तरह तरह की वीडियो आपको यहाँ मिलती रहती है। ज़रूर लाइक करिएगा दोस्तों, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।